Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Seam ripper क्या है, इसका यूज़ कैसे करते हैं और किसके लिए इसका यूज़ होता है। Seam ripper में लगी हुई छोटी सी बॉल किस चीज़ के लिए यूज़ होती है। इसका प्रयोग हम छोटी छोटी सिलाई के लिए करते हैं। अगर हमारी सिलाई ख़राब हो जाती है तो छोटी सिलाई को निकालने के लिए हम Seam ripper का प्रयोग करते हैं। इसका जो किनारे से एज होता है वो काफ़ी शार्प होता है, जिससे धागा फटाफट से कटने लग जाता है। ये देखिए, ये हमारा कपड़ा है, इस पर मैंने सिलाई लगा दी है और मैं आपको इसमें अब सिलाई निकाल के दिखाती हूँ। वैसे तो आप इसको सुई से भी निकाल सकते हैं, लेकिन Seam ripper से इससे थोड़ा काम ज़्यादा फास्ट हो जाता है। इस तरह से इसके थ्रेड निकल जाता है टूट के। किसी भी तरह की सिलाई हो, छोटी सिलाई हो, पक्की सिलाई हो, इससे वो आराम से निकल सकती है। Seam ripper आपको बाज़ार में आसानी से मिल जाता है 20 से 25 रुपए में। इस तरह से इस शार्प से आप छोटी छोटी सिलाई निकाल सकते हैं। और जब आपको पूरी सिलाई एकदम से निकालनी हो तो जहाँ पर ये रेड कलर की बॉल लगी है, इसको आप अंदर की तरफ रखेंगे, कपड़े के अंदर की तरफ रखेंगे। ये रेड बॉल इसीलिए लगी होती है ताकि हमारा कपड़ा अंदर से ना कटे, इस तरह से। और आप कोई भी सिलाई आराम से निकाल सकते हैं बहुत जल्दी से, क्योंकि इसके जो किनारे होते हैं बहुत शार्प होते हैं। ये देखिए, रेड बॉल इसीलिए लगी होती है ताकि हमारा कपड़ा ना कटे और ये स्मूथ चले। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.